मदर्सा मज़ित एक्शन रियक्शन सरकारी जमीन पर कब्जा मदर्से पर चला बुल्डोजर इंसा की आग में जली देव भूमी नमस्कार कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रियाबिस्ट अब वक्त हो चला है से मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जजनता राज देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं कटर पंठियों ने देश के कई राज्यों का अपनी हिंसा का शिकार बनाया है लगातार कोई न कोई राज्यों से बवाल की खबरे सामने आती हैं वहीं अब देव भूमी कहे जाने वाले उत्राखंट को भी इन कटर पंठियों ने नहीं छोड़ा जहां से खतरनाक हिंसा की खबर सामने आई है हालात यह हैं कि इलाके में धारा 144 लागू की गई है सांधिसान पूरे प्रदेश में हाई अलर्ट जारी किया गया है उत्राखंट के कुमाव मंडल के नेनिताल जनपत में एक शहर है हल्दवानी जिसे उत्राखंट की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है जहां का बनभल पुरा अवैद अतिकरमण के लिए कुख्यात है जहां 4,000 से भी अधिक पर सरकारी जमीन पर अवैद कबजा करके बनाए गए है बड़ी संख्या में मुसल्मों ने सरकारी जमीन पर कबजा करके बस्तिया बसा रखी है बदादे कि हलदवानी में गुरुवार 8 फरवरी को पुलिस प्रशासन की टीम बनभुल पुरा शेत्र में सरकारी जमीन पर बने मदरसे और मस्जित को हटाने गई थी प्रशासन का कहना है कि मदरसे और मस्जित का नर्माण अवैद रूप से हुआ है हाई कोड ने उसे हटाने का आदेश दिया था जिस पर कारवाई करते हुए टीम वहाँ पहुंची इस्थानी लोगों ने इसका विरोध करना शुरू किया जैसे ही टीम ने मदरसे और मस्जित पर अतिकरमन के खलाब कारवाई शुरू की तो महीलाएं और इस्थानी निवासियों की गुसाई भीड विरोध में सडक पर उतराई और पुलिस कर्मियों के साथ उनकी बहस हो गए फिर नारेबाजी हुई और टीम पर पत्थर फैक ने शुरू करती है जिस समय जेसी पी का एक्शिन चल रहा था उसी दोरान भीड हिंसक हो गई औ पर नारेबाजी करने के बाद पत्थराव करने लगी देखते ही देखते पूरे शेत्र में हालात तनाव पूर्ण हो गए बुल्डोजर चलाने पहुंचे प्रिशासन पर उपद्रियों ने जम कर प्रत्राव किया अतिक्रम्ण विरोधी अभियान वाली जगा पर कट्टर पंतियों के हमले में पुलिस के कई जमान घाल हो गए कट्टर पंति मुस्लिमों की भीड लगातार बढ़ती ही जा रही थी इसके बाद इस भीड ने बनभुल पूरा पुलिस थाने को घेड लिया उन्होंने पहले थाने पर पत्थराव किया फिर पत्थर बाज पीछे हो गई यहां भी पूरी सोची समझी प्लानिंग के तहत पत्थर बाजों के बाद आई हमलावरों की नई टी इस टीम के हाथों में पैट्रॉल बं थे उन्होंने पुलिस थाने के बाहर खड़ी गाडियों को आग के हवाले करना शुरू कर दिया आसपास से पुलिस ने आक्र करने वालों ने थाने में आगजिनी की और दरजनों गाडियों को फूग दिया बवाल के बाद अब पूरे इलाके में कर्फ्यू लगा गया है और उपद्रियों पर एक्शन लिया जा रहा है प्रशासन और सरकार दावा कर रही है कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद ही अति कुमिक शाली इस बैठक में तै कि आगया कि दंगाईयों को देखते ही गोली मार दी जाए उन्होंने अराजक तत्वों से सकती से नपटने के लिए अधिकारियों को दिशान निर्देश दिये दैरादून में अपने अधिकारी का आवास पर मुख्यमंत्री ने मुख्य के दोश्यों के खलाब सकत कारवाही कर शेत्र में शांती ववस्ता सुनिष्टित की जाए उन्हें पश्ट निर्देश दिया कि प्रदेश में किसी को भी कानून ववस्ता से खिलवार करने की छूट नहीं दी जानी चाहिए वहीं आपको बता दे कि भीड़ द्वारा की ग पुका नहीं गया इतना ही नहीं बलकि एक पैट्रॉल पंप को भी फूग दिया गया बताया जा रहा है कि पुलिस प्रशासन ने कारवाई से पहले हवाई सर्वे नहीं कर आया और प्रकरण को हलके में लिया उदर सोशल मीडिया में इसलामी कट्रपंथियों का साथ देने के तमाम पहलों को विस्तार से सामने रखा है उन्होंने साफ किया कि उपद्रियों ने प्रशासन की टीम को निशाना बनाया ये लोग प्रशासनिक अधिकारियों को जिला कर मारना चाहते थे वंदना सिंग ने असपष्ट दौर पर कहा कि ये हमला कानून विवस्था की सि अधिके से बनाया गया है प्रशासन ने बताया कि 30 जनवरी को नगर निगम ने इसे डहाने का नोटिस दिया था और जमीन को नगर निगम ने पहले ही अपने कबजे में लेकर इसको सील कर दिया है उन्होंने बताया कि हलदवानी में हुई हिंसा प्लानिंग के तहत हुई पुलिस की टीम पर हमले के लिए पहले से ही पत्थर रखे गए थे पुलिस कर्मियों को जिंदा जुलाने की कोशिश भी गई हिंसक भीड में महिलाएं भी शामिल थी हिंसा की वज़े से शहर में कर्फ्यू लगा दिया गया है और चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती भी की गई है वहीं आपको बता दे कि बनभुल पुरा में सबसे ज़्यादा नुपसान थाने के आसपास हुआ है इसलामिक कट्टर पंधियों की भीड कोशिश कर रही थी कि यह आग जल ही पूरे हल्दवानी वे फैल जाए बनभुल पुरा थाने को नश्ट करने के बाद ये भीड गाधी नगर इलाके की ओर बड़ी गाधी नगर में मिश्रित आबादी है किसी एक समुदाय का बहुमत नहीं है ऐसे में प्रशासन और गाधी नगर को आतंकित करने के लिए ये भीड उधर की तरफ बड़ी हाला कि तब तक बाहार से सुरक्षा बल पहुंच गे पी एसी के साथ ये अन्य केंदर सुरक्षा बलो की जवार पहुंच के थे उन्होंने बड़ी मुश्किल से गाधी नगर में हिंसा होने से रोकी हलाकि गाधी नगर को पूरी तरह से दहशत में डाल दिया गया था इस दोरान बनबुलपुरा से लेकर गाधी नगर तक भार सुरक्षा बलो ने मोचा समाला और किसी तरह से इस हिंसा को हलदवानी के मुख्य शहर में पहुंचने से रोक लिया वहीं आपको बता दी कि पूरा घटना करम उसी पैटन को दोहरा रहा है जिसके तहल देश की राजधानी दिल्ली को काफी समय तक आतंकित करके रखा गया की ठाने पर हमले के बाद ये भीड गाधी नगर को घेड चुकी थी इसके बाद कटर पंती हमलों की इस भीड ने हलदवानी में हाहाकार मचाने के लिए आग बढ़ाने की कोशिश की लेकिन प्रशासनिक सकरीता के चलते ऐसा ना हो सका जबकि दिल्ली में ये हिंसा उत्तर पूरवी दिल्ली में फैल गई थी वहीं डीम ने आगे बताया कि हलदवानी में नियाले के आदेश के बाद कुछ और जगा भी अतिकरमन हटाने की कारवाई की गई है राज्यसरकार ने इसके लिए टास्क फोर्स भी गठिद कर रखी है गौरतलम है कि हलदवानी में अति है प्रभावी शेत्रों में लग अदिया इसके साथ ही उपद्रियों को देखते ही गोली बारलरे का निरदेश दिया गया है वहीं प्रशास्ट ने अफ़ाँ स्कूल कॉलेज में छुट्टी घोशित कर रखी है और पूरे राज में हाई अलर्ट है अब तक 6 जिलों से पैरा मिलिटरी फोर्स मगाई गई है भारत सेना भी शनिवार को पहुंच जाएगी उपद्रियों को चिन्नित किया रहा है वहीं आपको बता दे कि उत्तराखंड के हलदवानी का ये इलाका पहली बार इसलामी कटर पंथियों की वज़ा से चर्चा में नहीं आया है पिछले साल भी जब कोट ने रेलवी की जमीन जिस पर कबजा किया गया था उसे अतिकर्वन हटाने की आदेश दिये थे जिस पर बाद में स्टे लग गया था उस समय भी लोगों ने माहौल बिगारने की पूरी कोशिश की दी और आज भी वही कोशिश इनकी जारी है स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही फिर पेश होंगे नहीं मुद्दे के साथ बाकि तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कापिटल टीवी उत्तर प्रदेश नमस्क करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुड़ने के लिए शुक्रिया